क्या love Kataria Bigg Boss के घर के अंदर काफी सारी चालाकी से अंदर आया है? क्या love Kataria Elvish यादव के नक्शे कदम पर चलता हुआ नजर आ रहा है? ऐसा ही कुछ कहा जा रहा है, क्योंकि आज love Kataria ने Bigg Boss के घर के अंदर कुछ ऐसा किया जो पूरे के पूरे एक साल पहले Elvish यादव ने Bigg Boss के घर के अंदर किया था। यानी love Kataria उसी रास्ते पर चल चुका है जो रास्ता Elvish यादव ने चुना था। क्या कुछ किया है यहाँ पर लव ने जो हर कोई उन्हें Elvish यादव की Copy कह रहा है, चलिए आपको बताता हूं। लेकिन इससे पहले चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें। आपको बता दें कि Bigg Boss के घर के अंदर आज love Kataria सारे के सारे कंटेस्टेंट बैठे हुए थे। फिर वहां पर सना मकबूल हो, शिवानी हो या फिर हो अरमान मलिक और उनकी दो वाइफ, वहां पर आपको बता दें कि love Kataria ने एक जोक सुनाया, बंदर वाला जोक, जो कि पूरे पूरे एक साल पहले Elvish यादव ने Bigg Boss के घर के अंदर एक दो दिन में पहुंचते ही सुना दिया था। तो love Kataria ने वो बंदर वाला जोक सुनाया जहां पर वो कहता है कि एक छोटा सा बंदर गुम हो जाता है, उसकी माँ पूरे के पूरे जंगल में उसे ढूंढती है और जिससे भी पूछती है हर कोई कहता है कि अगर एक किस दोगे तो मैं तुम्हारे बच्चे का पता बताऊंगा। तो ये जोक जैसे ही love Kataria सबको सुनाता है तो सभी घर वाले लास्ट में पूछते हैं कि आखिर वो बंदर का बच्चा है कहाँ। तो love Kataria कहते हैं कि अगर मुझे कोई किस देगा तो मैं बताऊंगा। ये कहकर सभी के सभी घर वाले काफी ज्यादा हंसने लगते हैं। लेकिन यहाँ पर अब जनता का कहना है कि यह love Kataria ने वही जोक सुनाया है जो जोक एक साल पहले Elvish यादव ने सिखाया था। यानी यहाँ पर love Kataria Elvish की पूरी की पूरी Copy करते हुए नजर आ रहे हैं। जो कुछ Elvish ने घर के अंदर किया वही love Kataria कर रहे हैं और आगे भी कहीं ऐसा ही हम सबको देखने को मिलने वाला है। तो क्या आपको भी ऐसा ही लगता है लव पूरी Copy कर रहे हैं Elvish की या फिर नहीं? कमेंट जरूर करें। Bigg Boss से जुड़ी हर एक लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब।